Hello friends, welcome back to my new outfit video. Friend, आज मैं इस वीडियो में मतलब मैं जो टॉपिक होता है वीडियो का वो पिछले वाले वीडियो के एंड पर बता देता हूँ। अगर आप पूरा जो मेरा शुरू से आखिरी तक वीडियो देखते हो तो टॉपिक भी पता चल जाता है कि हाँ मैं किस बारे में वीडियो बनाने वाला हूँ। तो पिछले वीडियो में मतलब कल नहीं परसों वाले वीडियो में मैं बता दिया था कि कैसे आप camera फेस करें। अगर आप बिगिनर हैं, शुरुआती यूट्यूब ज्वाइन कर रहे हैं तो फेस कैसे करें camera. कई लोगों का ये प्रॉब्लम होता है कि camera फेस करते समय वो नर्वस हो जाते हैं या फिर कुछ बोल नहीं पाते ढंग से, अटकने लगते हैं, मतलब इस तरीके से कोई प्रॉब्लम आने लगता है। तो भाई उसी को सॉर्ट आउट करने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप अच्छे तरीके से कैमरे को फेस कर सकें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, उसके बाद बेल आइकन सब पर सेलेक्ट कर लेना ताकि मैं जब वीडियो अपलोड करूँ तब आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना टाइम वेस्ट के। तो फ्रेंड सबसे पहले बात कर लेते हैं, स्टार्टिंग से बात करते हैं। तो भाई सबसे पहले अगर आप फ़ोन से शूट करते हो वीडियो को <coughs> अगर आप फ़ोन से शूट करते हो वीडियो को तो आप सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को फ्लाइंग मोड में डाल देना है, जिससे आपका फ़ोन हैंग नहीं करेगा। क्योंकि जो नेटवर्क होता है वो इधर उधर आते रहता है, तो जिससे फ़ोन भी थोड़ा हैंग होने लगता है या फिर डाटा ऑन रहता है उससे भी थोड़ा हैंग होता है। इसलिए अगर आपका नॉर्मल फ़ोन है तो आप फ्लाइंग मोड पर डाल सकते हो, फ्लाइंग मोड पर डाल देना, जिससे कि कोई मैसेज नहीं आएगा, कोई नेटवर्क नहीं रहेगा और आपका जो शूटिंग है वो काफ़ी अच्छा चलेगा। और उसी के साथ अगर आपका camera है तो भाई कैमरे में तो कोई नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं होता है। और तो इस तरीके से अगर आप स्मार्टफोन से वीडियो शूट करते हैं तो फ्लाइंग मोड पर ज़रूर डाल देना, जिससे कि डिस्टर्बेंस भी कुछ नहीं होगा। किसी फ़ोन कॉल आता रहता है, अगर आप पूरा वीडियो शूट कर लेते हो तो जो रिंग है वो बजने लगता है वीडियो में ही, और अगर उस रिंग को बंद करोगे तो आपका भी वॉइस बंद हो जाएगा और फिर से वीडियो की स्टार्टिंग से शूट करना पड़ता है। तो भाई इसलिए आप फ्लाइंग मोड पर डाल देना, उसके बाद फिर शूट करना वीडियो को। अब बात कर लेते हैं दूसरे टिप्स की, कुछ भी समझ लो दूसरे नंबर की। तो भाई दूसरा नंबर में आता है कि आप कहाँ देखो कि आप मतलब कैसे पोजीशन लो जिससे जो देखने वाला है और जो बोलने वाला है उसका कनेक्शन बना रहे। तो भाई आपको यहाँ देखना है, यहाँ नहीं, यहाँ देखना है। अब यहाँ का मतलब आप अपना अगर पहले मतलब शुरू फ्रंट camera से अगर आप वीडियो शूट कर रहे हो तो कैमरे के पास देखना, मतलब पूरा कैमरे के पास, ये यानी कि डिस्प्ले पर। डिस्प्ले पर मैं देख रहा हूँ तो मेरा जो आँख का जो लेज़र है वो कहीं और जाके पड़ रहा है, आपके आँखों पर नहीं पड़ रहा है। और अगर आप मैं यहाँ कैमरे में देख रहा हूँ तो डायरेक्ट आई कांटेक्ट हो रहा है, इसलिए कैमरे पर देखना ना कि डिस्प्ले पर। अगर डिस्प्ले पर देखोगे तो कितना अंतर आ रहा है देख सकते हो। मैं कैमरे पर देख रहा हूँ अभी, अभी डिस्प्ले पर देख रहा हूँ। तो इस तरीके से अगर आपको आई कांटेक्ट बनाना है तो आप कैमरे पर देखना, ना कि डिस्प्ले पर। और हाँ, अगर आप कोई, अगर आप फेस कैम वीडियो बनाते हो, टेक रिलेटेड वीडियो बनाते हो तो आप कैमरे पर देख सकते हो। और अगर आप कोई जैसे कोई कॉमेडी वीडियो शूट कर रहे हो तो उस पर कैमरे को देखना मना होता है। ये थर्ड साइड मतलब कुछ तरीके का एक रूल होता है जो बनाए जाते हैं, तो उस पर कैमरे पर देखना मना होता है। कोई भी एक्टर कैमरे की तरफ नहीं देख सकता। तो इस तरीके से अगर आपको कैमरे तरफ नहीं देखना है, अगर आप कॉमेडी वीडियो शूट कर रहे हो तो कैमरे तरफ मत देखना, डिस्प्ले पर देखना, तो आपका इधर उधर भी रहेगा आँख, या फिर और कहीं पर भी आप देख सकते हो। इस तरीके से आप कैमरे को मतलब आई कांटेक्ट बना सकते हो। और अब उसके बाद बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट की। तो तीसरे पॉइंट पर सबसे बेसिक चीज़ आता है, जब भी आप मतलब इसे मेरे को पहले पॉइंट पर रखना चाहिए था लेकिन तीसरे पर याद आ गया तो बोल दे रहा हूँ। जब भी आप वीडियो शूट करने के लिए जाओ तो सबसे पहले आपको आपके कैमरे का जो शीशा होता है या कैमरे का लेंस होता है या फ़ोन का शीशा होता है उसे क्लीन कर लेना है। जो कैमरे के पास का लेंस होता है उसे एकदम कॉटन क्लॉथ से साफ़ कर लेना है, जिससे कि उस पर कोई भी हाथ का निशान ना पड़ा रहे, जिससे कि उस जो आपका camera है वो थोड़ा बहुत ब्लर होने लगता है। तो इस तरीके से आप आगे कपड़ा से साफ़ कर लेना कैमरे को, उसके बाद फिर बोलना स्टार्ट करना। अब बात कर लेते हैं बोलने की, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत थी बोलने की कि नर्वस हो जाते हैं या फिर कुछ याद नहीं आता। तो फिर सबसे आपको क्या करना है, कैमरे के पास आना है और उसके बाद फिर ये नहीं सोचना है कि मैं समझ जाइए, ये नहीं सोचना है कि मैं कुछ सुन जैसे सर को बोल रहा हूँ या फिर स्कूल पर बोल रहा हूँ खड़ा होके, ये नहीं सोचना है। बस आपको ये सोचना है कि मैं अपना डिटेल को दूसरे को बता रहा हूँ या फिर अपना जो किया हूँ उसे दूसरों को बता रहा हूँ खुल के, या फिर समझिए कि अपने फैमिली वालों को बोल रहा हूँ कि हाँ मैं ऐसे ऐसे करता हूँ। बस इस तरीके से अपना फैमिली वा-, फैमिली समझना है और उसके बाद फिर आपको वीडियो शूट करना है। अ-, अगर आप ऐसे समझ कर वीडियो शूट करते हो तो भाई आपका जो वॉइस है कभी झिझकेगा नहीं, कभी आप झिझकोगे नहीं बोलने के लिए, मतलब डायरेक्टली बोलते जाओगे बोलते जाओगे। इसलिए आप कभी मतलब ये मत समझना कि कहाँ किसको मतलब पूरा हिचकने लगते हैं, कैमरे को बोल रहा हूँ भाई मेरा कैसा वॉइस आएगा, कैसा फेस आ रहा है, मतलब ये सब सोचने पर दिमाग चले जाता है और आपका दिमाग अटक जाता है वहीं पर। इसलिए आप ये सोचना है कि मैं अपने फैमिली वालों को कुछ बोल रहा हूँ और वो लोग सुन रहे हैं, और उस तरीके से आप बोलते जाना, इस पर आप अटकोगे नहीं, सटकोगे नहीं, कुछ भी नहीं होगा और आप तो पूरी तरीके से फुल स्पीड पर आप बोल सकोगे। और उसी के साथ अगर आपको थोड़ी बहुत और हिचकने वाला प्रॉब्लम आ रहा है तो भैया आप एक बार स्क्रिप्ट लिख लो, उसे पढ़ लो एक बार, फिर उसके बाद बोलना स्टार्ट करो। और उससे भी और ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो भाई एक एक पॉइंट को थोड़ा लिख लो और उसके बाद फिर साइड में रख लेना, एक बार उधर कैमरे की तरफ देखना, उसके बाद फिर इधर देख लेना, फिर से उधर देखना, फिर से इधर देख लेना, लेकिन कम से कम इधर देखना, ज़्यादा से ज़्यादा उधर देखना, मतलब थोड़ा देख लीजिए फिर इधर देखना, थोड़ा देख लीजिए फिर इधर देखना, मतलब इस तरीके से बस एक पॉइंट को थो-, छोटा सा छोटा पॉइंट बस आपको लिखना है, ना कि पूरे स्क्रिप्ट लिख देना है जिसे आप पढ़ते रहो उधर ऐसे करके और उधर कुछ आई कांटेक्ट ही ना बन पाए। तो इस तरीके से आप फेस नहीं नहीं कैमरा फेस कर सकते हो। तो भाई चलिए आज के वीडियो में बस इतने ही। आशा करते हैं इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला। सीखने को मिला तो लाइक कीजिए और चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल सेलेक्ट कर लेना ताकि मैं जब वीडियो अपलोड करता हूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मजा टॉप साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड गॉड ब्लेस you. लेकिन उससे पहले कल का टॉपिक जान लो। तो कल का टॉपिक है कि अभी तो पूरा वाई टी स्टूडियो बदल चुका है, मतलब स्टूडियो पहले क्लासिक था, पूरा टोटल चेंज हो चुका है। और वाई टी स्टूडियो पर मोबाइल वर्जन मतलब ऐप पर बहुत सारे चेंजेस आते रहते हैं, अपडेट आते रहते हैं, जो कि बता बताते गया हूँ मैं, थोड़ा बहुत छोटा है जिसको बता दूंगा कभी कि वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। और उसी के साथ अगर आपको मतलब जिस जो मुद्दा था उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई क्लासिक था जो, जिस पर आप आपके चैनल पर स्ट्राइक आया हो तो उसे देख सकते हो अच्छे तरीके से, कोई भी कॉपीराइट क्लेम आया हो तो उसे देख सकते थे अच्छे तरीके से, अभी भी देख सकते हैं। और उसी के साथ आप जो चैनल स्टेटस और फीचर हो उस पर अगर आपका कुछ भी चीज़ इनेबल हुआ है तो वो अच्छे तरीके से दिख सकता था, और वहीं पर से आपको कस्टम यूआरएल का ऑप्शन भी आ जाता था। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है भाई, पूरी तरीके से जो यूट्यूब है वो पूरे तरीके से चेंज हो चुका है। अगर पिछला जो समझिए पिछले यूट्यूब का जो क्लासिक वर्जन था वो हंसता हुआ इमोजी था, तो अभी मुरझाया हुआ इमोजी है, क्योंकि भाई पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। यूट्यूब का जो स्टूडियो है वो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। इसलिए भाई ढूंढने में बहुत सारा दिक्कत जाता है। और अगर आपको ढूंढने में दिक्कत नहीं चाहिए या फिर कुछ भी चैनल के साथ छेड़खानी नहीं चाहिए तो भाई कल का वीडियो देख लेना, वहाँ मैं बताऊंगा कि हाँ कैसे आप एसेस कर सकते हो आप वाई टी स्टूडियो को कंप्यूटर वर्जन में, मतलब डेस्कटॉप वर्जन पर भी, और उसके बाद फिर अगले बार मतलब अगले वाले वीडियो पर मोबाइल ऐप पर बता दूंगा। मतलब पूरी तरीके से डिटेल्ड वीडियो रहेगी, थोड़ा लंबा रहेगा वीडियो लेकिन अच्छी तरीके से वीडियो रहेगा। तो भाई चलिए, और उसी के साथ अगले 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 वाले टॉपिक पर मैं कुछ सब्सक्राइबर ऐप के बारे में बता दूंगा। तो भाई चलिए आज की वीडियो में बस इतने ही, आज के टॉपिक कल के टॉपिक के लिए बस इतने हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मजे टॉपिक साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड गॉड ब्लेस you all.